लोगसवा के बाद राजिसवा में भी तीन तलाग बिल वंगलवार को पास हो गया राजिसवा में बिल पर करीब चार घंटे बहस होई इस दौरान बिल को सेलेक्शन कमीटी के पास भेजने का प्रस्ताव 84 के मुकाबले 100 वोटों से गिर गया बूटिंगे दौरान ही कॉंग्रेस निता गुलाम नभी आज़ाद ने बिल को सेलेक्ट कमीटी के पास भेजने का मुद्ध उठाया गांधी पुरिवार के करीबी संजर सेह ने कॉंग्रेस और राजिसवा सदसे पस्ते मंगलवार को इस्तीफा दे दिया बारा जुलाई को लिखे गए इस पत्र में पीडिता ने कहा था कि उन लोगों पर एक्शन लिया जाया जो धमकाते है मधिप्रदेश, महाराष्ट, गुजराच, अटिजगर, तिलंगाना और नागले दो दिन भारी बारिश को चितावरी दी गई है साथ ही मुंबई के लिए भी रेड अलट जारी किया गया है नासिक में गुदावरी नदी खत्रे के निशान से उपर बह रही है पाकिस्तान के पी-म इबरान खान ने जवरन धर्म परिवर्तन को गैर इसलामिक करार दिया उन्होंने कहा कि जो इसकार में लिप्त हैं वे मुस्लिम इतिहास को नहीं जानते जमू कश्पीर के अलग-अलग सेक्टरों में पाकिस्तान की और से सीजवायर को लंगन लगातार जारी है उत्रपरदेश के रामपुर में जोहर यूवरसिटी पर प्रशातन ने छापा मारा है इस दौरान पुलिस को करीब 300 किताबे अभी तक मिल चुकी है पुलिस का कहना है कि ये किताबे चोरी की गई थी ये किताबे करीब 100-300 साल पुरानी है इस मामले में अब तक यूवरसिटी के चार करमचारी फिरासत मिलिया गया है पशिमंगाल के नहराजपाल के तौर पर जगदीस धनगर ने शपत ले ली है इन्होंने केसरी नात्र पाठी की जगह लिया है राजबवन में आएजिस शपत ग्रेन सवारू में कलकरता उच्चे ने आले के मुक्ते नायधीश टीबी एंड रादा कृष्णन ने उन्हें शपत दिलाई सब्ता के दूसरे कारवरी दिन घरिलू शहर बाजार बारी गराट के साथ भी ते दो माह के नीम तवस्तर पर फिसल गया है वहीं ब्रॉडर मार्केट की बात करें तो यह भी तीन माह के नीम तवस्तर पर पहुंच गया है बाजार में भारी बिकवाली का आलम ये रहा कि एन ऐसी निफ्टी 11100 के स्तर से भी नीचे फिसल गया